खूफिया एजेंसियों ने जम्मू कश्मीर को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है नए खुलासे के मुताबिक जमातुद दावा के कराची और लाहॉर के दफ्तरों में भारत के खिलाफ ओल्लाइन जिहाद की साजिश रची जा रही है कश्मीर में ओल्लाइन जिहाद और आतंक्यों के पक्षमे सोशल मीडिया पर भारत के खिलाफ मुहीम चलाई जा रही है आयसाय ने 12,000 रुपे से लेकर 20,000 रुपे तक की सैलरी पर दजनो टेक्स सेवी एक्सपोर्ट्स को हाफिस सईद के दफ्तरों में काम पर लगाया है जर्य हो रहा है कैसे भारत के खिलाफ जहर उगली जाए इसके लिए बकाइदा लोगों को सैलरी पर रखा गया है दफ्तरों में और यह बताया जा रहा हाफिस सहीद के दफ्तरों में ही लोग काम करते हैं और लाइन कैसे लोगों को भढ़काया जाए इसकी साजिश रची जा रही है तो भारत के खिलाफ सोचल मीडिया पर आसाए कि नापाक साजिश जिसका परदा फाश हो चुका है और कैसे लोगों को सबख सखाया जाता यह बेहत्मा अतपूर हो जाता है यूकि सोशल मीडिया का गलत इस्तमाल कैसे करने की कोशिश है भारत के खिलाफ यह खुल करके सामने आ चुका है मनीश यह सद जानकारी देने के लिए फोन लाइन पर हमारे साथ मनीश यह बताईए यह तमाम जीसे खुल कर तो सामने आ चुकी है लेकिन कैसे रोकी जाएंगी देखे बार बार यह होता है शोटा चुका फाकिस्ताण इंदिखावा करता है कि भार्रश से बात्चित करना चाहते हैं लेकिन अगिए था पूरी पाकितान आर्मी और आइसा ही भारत के खिलाब लगातार कश्मीर में वो आतंकियों के मदद कर रही है सुरक्षाबलों पर हमने करा रही है जब इमरान खान बात्चीत के निवचा जा रहे तो उसी टाइम हम देख रहते हैं कि कश्मीर में कि पुलिस वाले हैं उनके घर वालों पर हमने हो रहे थे और अब यह भी बात सामने आई है कि बकायदा जो आफिस साइद के दफ्टार है जमातों दावा के यहां आई साइक लोग बैट करके ऑन-लाइन शोशल मीडिया पर एक कंपेंड चेड़े हुए है और आफिकें को मज़द कर रहा है तो इस सित्में दोरों चीजे एक साथ में हो सकते हैं और यह वी एक वज़ा है कि भारत ने जो खाहल शुरू के से उसको द्वारा रद कर दिया हूँ चले मनी जनकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद वाकई बढ़ाया है मो जाता है एक तरफ पाकिस्तान जो कहता है बाचीत होनी चाहिए जब बाचीत रद की जाती है भारत की ओर से जिसरी की इसे लगातार हमारे जवानों को निशाना बनाया जा रहा था बरबरत भारत की खिलाफ एक बड़ी साजी चुची जाती है क्या इम्रान खान ऐसे लोगों पर पाबंदी नहीं लगाएंगे क्या यह लोग नजर नहीं आते हैं इम्रान खान को तो क्या ऐसी सूरत में बातचीत हो सकती है सबसे पहले पाकिस्तान को अपनी गिरेवा में जहाग कर पाकिस्तान के कि देखना चाहिए लॵो, अँबास का बादी ख़बर करते हैं, B.SF जवान की हद्टे के बाद, B.SF अधिकारियों को कॉल किये गए, B.SF अधिकारियों की नमबर पर पाकिस्तान चाएं, जाञ्र के दौरान दस नमबर पाकिस्तान के निकले, शहीद जव जाज के दौरान नरेंद्र कुमार के बारे में जानकारी जुटाने की कोशिश हो रही है, सोशल मीडिया पर भारतिय सेना को बदनाम करने का पूरा प्लान थाई है तो जाज के दौरान दस नंबर पाकिस्तान के निकले हैं तो B.S.F. जवान के हद्या के बाद किस तरीके से B.S.F. के अधिकारियों को कॉल किये गए B.S.F. अधिकारियों के नंबर पर ये सारे कॉल पाकिस्तान से आये थे जाज के दौरान ये बात सामने निकल कर आती हैं कि 10 नंबर पाकिस्तान के निकले हैं इन में शहीद जवान नरेंदर कुमार के बारे में जानकारी जुटाने की कोशिशे किस तरह से की गई हैं वो भी अफसामने आया है सोशल मीडिया पर भारतिय सेना को बदनाम करने का प्लान लगतार जारी है और यह अभी हमने आपको दिखाया भी कि कैसे पाकिस्तान में वो लोग बैठे हुए हैं हाफिस साहीद के दफ्तरों में जो सोशल मीडिया के जरिये भारत के खिलाफ जहर उगल रहे हैं